अल्ट्रा भक्ती चैनल पर आपका स्वागत है और नए वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करें और बेल वाले बटन को दबाना न भुलें अपने कर्ताव्योपत पर बढ़ता है उधर अपमानित केर्थी वन मार्गों पर श्री गणेश को पुकारती आगे बढ़ रही है मुझे शक्ति दे प्रभू मुझे ध्यरे दे मंगर मुर्ती जिससे मैं इस संकट का सामना कर सकूं अब मैं पट्रानी नहीं रही तासी से भी पत्तर दशा हो गई है मेरी तुम यहां मेरे पीछे पीछे क्यों चलिया आई बेला मुझे तेश निकाला दिया गया है लोट जाओ बेला लोट जाओ किसी ने देख लिया तो तुम पर भी संकट आ जाएगा मुझे किसे संकट की कोई चिंता नहीं है मैं आपसे पुछने आई हूं कि आप राजमेहल छोड़कर क्यों चलिया आई चलिया राजमेहल लोट चलिया आप मैंने तुमसे कहा न बेला मुझे देश निकाला दिया गया है अगर पट्रानी नहीं रही आपके सीवा विराध देश की महारानय और पट्रानी कोई और नहीं हो सकती चलिया लोट चलिया सारे राजपुरुश और प्रजाजन आपके साथ हैं आपके विरुद अन्याय से उन सब के भीतर रोश है वे आपके अन्याय का अवश्य बदला लेंगे नहीं बेला अब मैंने सब कुछ अपने आराथ्य श्री गनेश पर छोड़ दिया है अब मेरे सम्मान की चिंता वे ही करेंगे सम्मान की चिंता तो अब अपको करने होगी पट्रानी जी चलिए मेरे साथ चलिए नहीं बेला इतने बड़े अपमान के बाद अब में विरार्देश नहीं जा सकते अब मानका उसर आप नहीं दिया था पट्रानी जी आप हारती गई और वो दुष्टा शाशी प्रभा निरंतर जित्ती गई वह आप विराड देश की महारानी है नहीं मेरी और विराड देश की महारानी आप और किवल आप है आपका इस्तान कोई नहीं ले सकता उस समय पर यदि मैं वा होती तो आपकी ये दशाना होने देती मैं आपको अन्याई का विरोध करने के लिए विवश कर देती अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है पट्रानी जी लोट चलिए और उस दुष्टा शशिप्रभा को राज महल से निकालने का कोई उपाई किजी नहीं बेला अब यह मुझसे नहीं होगा नहीं होगा यह मुझसे परन्तु इस संगश का नेत्रित्व आपको ही करना होगा पट्रानी जी हर कोई आपकी सहायता के लिए उत्सुख है प्रजाजनों के रोज को आपकी उपस्तिती विद्रों में बदल देगी महराज आपको स्विकार करने के लिए विवश हो जाएंगे सके बेला उझे महराज को विवश नहीं प्रसन्न करना है उनकी प्रसन्नता में ही मेरा सुक है बेला अब मैं आपको कैसे समझाओं पट्राने जी कैसे समझाओं अब समझना और समझाना मेरे आराध्य श्री गणेश को है उनकी क्रफा की प्रतिक्षा करो बेला देखना आने वाला समय पहले से अधिक सुखद और आनन में होगा देखना बेला तुमने सुना बेला श्री गणेश के भक्ति की स्वर मेरी साहता करने के लिए आप पहुचे हैं मंगल मुर्दी चाहते हैं कि इस संकट कांत करने के लिए मैं उनकी भक्ति का आश्रे लो आओ बेला मेरी साथ आओ हम दोनों मिलकर श्री गणेश के आराधना करने वाले उस भाग को डूनते हैं आओ बेला आओ मेरे साथ जे जे शीवा गनेश आप धन्य है मंगल मुर्दी और धन्य है आपकी भक्ति गनेश जास के पावन स्वर से प्रेरित होकर महरानी किर्थी और बेला स्वयम ही उस और जा रही हैं अब मुझे प्रेणा देने की क्या हो शक्ता अब तो मुझे उस दुस्ता शशी प्रभा को साब्धान करने के लिए जाना होगा जे जे शीवा गनेश ओम गनगण पते नमा कर्मचारी अंगन स्नुनें मन एऊ जाड़े म सेवक है हम अपने सेकों को प्रसने देखना चाहते हैं न कि उदास और निराश यदि आप इसी तार हमारे सामने मुलत का कर्कर कणे रहोगे तो कीर्ति के समान वेराज देश से बाहर निकाल दिये जाओगे। उदास और निराश रहने वालों को इस राजमहल में कोई स्थान नहीं है। नहीं महाराणी की जैह हो। महाराज और राजप्रोईद हरी चरण जी अभी पधार रहे हैं। दुष्ट द्वारपाल, क्या तु नहीं जानता। हम बैराज देश की महराणी नहीं। पट्राणी है पट्राणी। हमें पट्राणी कहकर पुकारने से तुझे किस ने रोका। क्या तु हमारे क्रोध और दंड का पात्र बना चाहता है। रोशना करें पट्राणी जी, हमारे सभी सेवक आग्याकारी हैं। आपकी सेवक आग्याकारी हैं, तो मुझे पट्राणी कहकर आदर क्यों नहीं देते। अभ्यास ना होने के करण भूल हो जाती है। अब हर कोई आपको पट्राणी कहकर ही पुकारेगा। इस समय के बाद से इस भूल को ख्षमा नहीं किया जाएगा च्षमा करें महराज वाईराड देश की पटरानी महरानी कीर्थी ही हैं किसी के पुकारने मात्र से छोटी राणी पटरानी नहीं हो सकती क्या आप राज परोहित को मेरा अपन करवाने के लिए अपने साथ लेकर आए हैं महाराज? इन्हें इनकी भूलका दंड दे दीजिए राज अग्या के बाद भी? इसे राज अग्या का नाम न दे महाराज पट्रानी कीर्ती के जीवित रहते ये राज आग्या हो ही नहीं सकती। तुम जिसे पट्रानी कीर्ती कह कहकर हमारा अपमान कर रहे हो, उसे तो महराज ने देश निकाला दे दिया है। कि उनकी महांता है उन्हों हम ने' आपके अन्याइवान की इसथान और रहने का क्या अधिकार्व क्या एंदिकार मैंने राजप्रोहुत का पत है अपनी योगता और वंध्य परमपरा से प्रवद किया है हमारे ही आशिर्वाद धार्मिक अनुस्ठानों के खारण इस राज्य में प्रभू की कृपा बनी रही कभी कोई संकट नहीं आया परंतु आपने भक्ति मति पठरानी कीर्थी को अपमानित कर देश निकाला देकर संकट को स्वेम आमंत्रित किया है महाराज महाराज रोके इस दुष्ट राजपुरोहित को अन्यथा अन्यथा आप कुछ नहीं कर पाएंगी महाराणी रामभन और पुरोहित आदर के पात्र होते हैं मेरे साथ अबद्र व्यवार करके आपने हीन बुद्धी वह दुष्टता का परशे दिया है अब मैं यहां से स्वय मैं अपना पत्याग करके चला जाऊंगा केवल राजपुरोहित हरी चरंजी ही नहीं अपनी तु हम सब भी इस वातवान में नहीं रहेंगे महाराज महाराणी शेश्यप्रभा के कहने पर पट्रानी कीर्थी के साथ आपने जो अन्याय किया है उसे बदलना होगा अन्यथा हम सब वेराड देश की सेवा को त्याग देंगे नहीं नहीं आप सब ऐसा नहीं महाराणी के अभधर वेवार के लिए मया से शमयाचना करता है मुझे महाराणी कहकर भी आपका मन संतुष्ट नहीं हुआ महाराज जो आप इन अयोग के राजपुरुषों से एक शमयाचना करें हैं इन्हें तुरन दंडित करके तरवास में डाल दीजिए महाराज ये अज्ञानी नारी सभ्यता और आदर्स की सभी सीमाय लांग चुकी है इसकी बुद्धी प्रमेथी नहीं शापित भी हो गई है अगर आप साउधान न रहें महाराज तो ये कलंकित नारी आपके सौभागी को दुरभागी में बदल डालेगी गणेश वक्त पट्रानी कीरती के चले जाने से ये राज महल गणेश रोष का पात्र बन गया है अब मैं एक पली आने ही रहूँगा जाने से पहले मैं तुम्हें साउधान कर देना अपना करतब्य समस्ता हूँ यदि तुम्हें पट्रानी कीरती से चमा मांग कर लोटाने का प्रयास नहीं किया तो इसका परिणाम भयानक होगा तुम्हें एक पल भी शांती से नहीं रह पाओगी और पापो के दुस्चक्र में फस्ती चली जाओगी मैं तुम्हारा भवी से स्पस्ट देख रहा हूँ अपने पापो के कारण तुम कभी माता नहीं बन पाओगी और एक दिन ऐसे आएगा कि तुम अपने पती की नजरों में गिर जाओगी अब भी सावधान हो जाओ शर्शी प्रभाद प्रण जर्शी आओगी कि करना तुम नहीं पहचाना मैं तुम्हारा आक्रोश हो अभिमान हो अज्ट तुम्हारे कारण मेरा अपमान हुआ है भले ही तुम अपने रूप के बल पर महराज शशीवाहन को प्रसंद कर सकती हूं परंतु प्रजाजन और राजपुरुष उसी दुष्टा कीर्थी के साथ है जानती हूं भली भाती जानती हूं उसे अपनी पट्रानी मानने वाले र महराज के सापने मेरा घोर अपमान कर दिया हूं और तुम अपमान सहती रहे और क्या करती है इतनी सारे गोर अपमान की बाद भी सुख की शयया पर आनन की मीन सो रहा है यह पुरुष है इस पर विश्वास करती हो न तुम अरे जो अपने पहली पत्नी कीती का नहीं हो सका वो तुम्हारा कैसे हो सकता है कि क्या कह रही हो तुम महराज सिर्फ मेरे हैं मेरे ये भूल है तुम्हारी यदि तुमने इस भूल का सुधार नहीं किया तो तुम अपने साथ साथ मेरा भी बार बार अपमान करवाओगी सुधार कैसा सुधार अपने विश्वास को अपना बनाने का खेल खेलो वो कैसे अपमान का वास्ता दे कर इस महल के साथ महराज शशी वाहन का भी त्याग कर दो त्याग हाँ हाँ त्याग इन्हें अपने चर्णों पर छुकाकर अपना अधिकार पाना चाहती हो न शर्ची प्रभा तो जो मैं कहती हूं पैसा करो त्याग कर दो इनका मैं इनका त्याग करूंगी तो वो कीर्ती फिर से पड्रानी बनकर व्यरादेश लॉट आएगी और अपनी जैजायकार करवाएगी और वो मुझे कही कानी छोड़ेगी मैं मैं महाराज का त्याग नहीं कर सकती तो मैं तुम्हारा त्याग कर दूगी मुझे अपमान नहीं अधिकार प्रिया है साफधान साफधान जिते शिमा कदेश तो यही है स्वी गनेश की परव भक्त पत्राने कीर्थी को गस्ट पहुचाने वाली दूस्टा शेशी प्रवा शेशी प्रवा का अर्थ होता है चंद्र की चान्दनी पर तो इसके मुख पर तो दुख की कालिवा चाहिए जेजे शिमा गनेश श्री गिनेश भक्त को सताने वालों पर दुख की कालिवा नहीं चालेगी तो और क्या होगा जैजेश्री इस मैं यह वैgado यह . यहाँ प्रकट की हुआ हूँ जह जीश्य वागनेश तो तुम्हारे मुख पर च्हाए तुम्हारे मुख पर्छाやって गॉदिन तुम किसी को मुह दिखाने योग्य नहीं रहोगी उसके आप तुमे अपना नाम का Васइज सी माघनेश को नाम किसी चाहते हूँ जे जे शिवाह गानेश मैं केवल तुम्हारा यही नाम नहीं जानता हूं जो तुम अपना सुभाव ना बदलने के पारिन रफवाओगी काली प्रभा दुख की काली प्रभा महराज, महराज, श्री गनेश की इच्छा होने तक वो नहीं जागेंगे, एक बात तुम और सुनो शशिप्रभा, श्री गनेश अपने भक्तों से असीम प्रेम करते हैं, उन्हें कैसे पहुचा कर तुम अपना सारा जीवन का लंकित कर लोगी, तुम पत्रानिक प्रती से श्री गनेश जै हो श्री गनेश भक्तों की, जै हो गनेश भक्त गनेश दास की, अपनी दासी बिला के साथ यहां आकर श्री गनेश भक्ती में लीन हो गई, इन्हें देकर आश्या रेना करो, बरन्तु तुम्हें चिंता करने की कोई आवशकता नहीं है, मैं यहां तुम्हारी भक्ती में बादा डाले नहीं आया, मैं तो अपने अराथिर, गौरी पुत्र का आदेश मानकर अपनी भक्ती जगाने आया हूँ, मैं को संजा नहीं भक्त मित्र जैजय श्रीवा गनेश मैंने अभी तुम्हें समझाया ही कहा है भईया पस इतना समझ लो कि तुम्हारी भक्ति से प्रसंद होकर श्रीगनेश तुम्हें एक और बर्दान अवश्य पुदान करेंगे और महरानी कीर्थी को भी उनकी गनेश भक्ति का प्रसाद उन्हें अवश्य मिलेगा जै जै शिवा गनेश जै जै गोरी पुत्रशी गनेश